Hi lovely viewers, how are you all? Friends, आज मैं आपके लिए एक whipped cream वाला strawberry flavor cake की रेसिपी लेके आई हूँ। चलिए देखते हैं हम इसके लिए कौन कौन सी INGREDIENTS लेते हैं। सबसे पहले मैं बटर को लूँगी। फ्रेंड्स, बटर आपका रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए। इसके साथ मैं ऑयल ले रही हूँ। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कीजिए। दही, आप दही की जगह पे अंडों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक क्रीमी बैटर बनाना है फ्रेंड्स आपको। आप यहाँ चाहे तो इलेक्ट्रिक बीटर का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ castor sugar ली है जो कि मैंने पहले से सीव करके रखी थी। अभी सारी चीज़ों को मिक्स करके एक अच्छा सा फ्लफी बैटर बनाना है। अभी मैं मैदे के अंदर बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा ऐड करूँगी और फिर तीनों को अच्छे से मिक्स करके छान लूँगी। थोड़ा थोड़ा करके मिक्सचर डालिए और सब कुछ अच्छे से मिक्स करते रहिए। फ्रेंड्स, मैं यहाँ स्ट्रॉबेरी व्हिप क्रीम का केक बना रही हूँ, तो मैं केक भी स्ट्रॉबेरी का ही बना रही हूँ। अगर आप चाहे तो प्लेन वैनिला बना सकते हैं। मैं यहाँ स्ट्रॉबेरी इमल्शन का यूज़ नहीं करूँगी, सिर्फ स्ट्रॉबेरी एसेंस यूज़ करूँगी फ्लेवर के लिए। मैंने यहाँ 1/4 टीस्पून स्ट्रॉबेरी एसेंस लिया है और साथ ही साथ मैं दूध ऐड करूँगी। दूध थोड़ा थोड़ा करके ऐड कीजिए और सब कुछ मिक्स करते रहिए। एक फॉलिंग कंसिस्टेंसी वाला बैटर बनाना है आपको। मैंने पहले से ही अपना टिन ग्रीस करके रखा है बटर।
मैं इस केक को 160 डिग्री पे 25 मिनट्स के लिए बेक करूंगी।
केक टिन को 2-3 बार अच्छे से टैप कर लीजिए। फ्रेंड्स, चाहे तो आप पार्चमेंट पेपर भी लगा सकते हैं, लेकिन इसे अच्छे से ग्रीस कर लेना ताकि केक एकदम आसानी से निकल जाए। 25 मिनट्स हो गए हैं। मैं एक नाइफ़ पोक करके देख रही हूँ। अगर नाइफ़ क्लीन आए इसका मतलब आपका केक परफेक्टली डन है।
केक जब अच्छे से ठंडा हो जाए तो आप इसे दो हिस्सों में काट के साइड में रख लीजिए। अब मैं यहाँ व्हिपिंग की तैयारी कर रही हूँ। मैंने यहाँ व्हिप क्रीम ली है जिसमें मैं शुगर ऐड कर रही हूँ। इसे अच्छे से व्हिप कर लीजिए। और साथ में मैं स्ट्रॉबेरी सॉस, जिसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी दिखाई है, वो ऐड कर रही हूँ। आप चाहे तो इसे अवॉइड भी कर सकते हैं।
बोर्ड के ऊपर थोड़ा व्हिप क्रीम लगा लीजिए और केक का पहला लेयर ले लीजिए इसके ऊपर। उसको मैं थोड़ा चीनी और पानी का घोल बनाया था उससे मॉइस्चराइज कर रही हूँ और व्हिपिंग शुरू कर दीजिए कुछ इस तरह से। केक बोर्ड को घुमाते जाइए और व्हिप करते जाइए। और मैं बीच में स्ट्रॉबेरीज वापस डाल रही हूँ फ्रेंड्स, आप चाहे तो इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। सेकंड लेयर लगा लीजिए और उसे भी अच्छे से व्हिप कर लीजिए। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए फ्रीज में रखेंगे ताकि थोड़ा सा सख्त हो जाए। कॉर्नर में जो भी क्रीम फैली हुई है उसे टिश्यू से साफ कर लीजिए। अभी मैं जो बचा हुआ व्हिप क्रीम है उसमें इमल्शन ऐड कर रही हूँ। फ्रेंड्स, आपको जितना भी स्ट्रॉन्ग फ्लेवर, जितना भी स्ट्रॉन्ग कलर चाहिए उतने ड्रॉप्स आप ऐड कीजिए। और ये हमारा strawberry cake तैयार हो चुका है। आप जैसे चाहिए उसे सजाइए। फ्रेंड्स, I hope आपको ये मेरा वीडियो पसंद आया है। प्लीज़ अगर पसंद आया है तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। और अगर आपने मेरी चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching my video. Bye bye.